खरगोन जिले के भिकनगाओं में रविवार देर रातरी को भिकनगाओं से 4 किलोमीटर दूर ग्राम पिपराड और टेमला के बीच में एक महिंदरा पीकप गाड़ी अनियंतिर्थ होकर पलट गई उसमें 16 यातरी सवार थे जिसमें 3 की उपचार के दोरान मोत हो गई और 13 घायल हो गई 6 कंबीर घायलों को भिकनगाओं सामुदाइक स्वास्तिक केंद्र पर प्रात्मिक उपचार के बाद जीला अस्पताल खरगोन रेफर किया गया सभी घायलों को पुलिस के साथ इस्थानीय लोगों की मदद से तुरंत अस्पताल पहुचाया गया प्राप्त जानकारी के अनुसार भगवानपुरा विधानसभा के ग्राम घटी के महिंद्रा पीकप काड़ी में सवार होकर देशगाओं के पास खेरदा से मांगलिक कारिक्रम में शामिन होकर लोट रहे थे कि पिपराड के पास महिंदरा पीकप बिजली के पोल को तोड़ते हुए आनियंत्रित होकर पलट गई जिससे उसमें सवार करीब एक दर्जन से अधिक लोग घायल हो गई और उप्चार के दोरान तीन की मौत हो गई खरगाउन से अजे तिवारी की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें